इस वीडियो में मैं मेरे गाड़ी का पहचान, जो कि है Tyre Sticker, जो कि बहुत अच्छा लगता है मुझे, उसको क्लीन करने वाला हूँ क्योंकि बहुत दिनों से साफ़ नहीं हुआ है, बहुत गंदा हो गया है एंड उसका विजिबिलिटी नहीं है। दूर से देखो तो ऐसा लगता है कि स्टिकर ही नहीं लगा है। तो साफ़ करते हैं और दरवाज़ा भी बहुत गंदा हो रखा है तो दरवाज़ा भी साफ़ करते हैं। आप जाके देखो और मैं मिलूँगा वीडियो के एंड में इधर ही, तो वीडियो देखो। Hello hello hello, welcome back to my channel Aayush Joshi. And आज हम करने जा रहे हैं मेरे कार का मेंटेनेंस। मेंटेनेंस बोलो या कुछ भी बोलो, ये खाली स्टिकर एंड ये दरवाजे दरवाज़ों में बहुत ही मिट्टी चिपक गया था। अभी ये मैंने एक एज ए सैम्पल क्लीन किया है, बहुत साफ़ हो गया। ये देखो, ये सब मिट्टी लगा हुआ है, ये सब मैं साफ़ करने वाला हूँ, तो आपको भी दिखाता हूँ। एंड ये मैं करते रहता हूँ दो तीन महीने में एक बार, ताकि गाड़ी अच्छा दिखे। एंड ये स्टिकर का हालत तो देखो, पूरा मिट्टी लगा हुआ है, कीचड़ लगा हुआ है। गाड़ी साफ़ करने वाला भी खाली एलॉय साफ़ कर देता है, टायर नहीं साफ़ करता क्योंकि इतना कीचड़ लगा रहता है। अभी काम ही कीचड़ वाला है तो क्या करें अभी, पर साफ़ करना हमारी जिम्मेदारी है, कॉज कार गाइस। तो चलो आपको दिखाता हूँ। ये मैं पानी का बकेट एक लेके आया घर से, ट्राइपॉड लेके आया हूँ शूट करने के लिए। एंड ये detailing brush and soap water detailing brush है इसमें पूरा सेट। एंड सैंड पेपर, ताकि स्टिकर को अच्छे से घिस दूँ, जो भी अनइवननेस है, जो भी ग्लू का दाग है उससे। Then I I have got paint, paint करूँगा स्टिकर को तो अच्छे से एकदम मस्त दिखेगा, दूर से चमकेगा। तो चालू करते हैं। So let's start the video. So done with the one door, अभी तीन दरवाजे बाकी है। Now cleaning the second door, now done with the second door,
'Cause I'm all you have. You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks.
doing the fourth door and the last door of the day.
It's alright to be scared of being lonely. Don't you know that?
और अभी चलेंगे टायर्स पे सीधा। एंड मैंने फ्यूल डोर भी धो दिया है क्योंकि इसमें भी बहुत मिट्टी जमता है। आप भी अगर धोओगे या धुलवाओगे तो इसको भी अच्छे से धुलवा दिया करो ताकि इसमें मिट्टी ना जम जमे, क्योंकि पेट्रोल या डीजल से है ना बहुत मोटा लेयर मिट्टी जम जाता है इसमें।
मेरे कार में वॉशर फ्लूइड ख़त्म हो गया था, तो मैंने एक बॉटल में पानी लिया और ये वाला सॉल्यूशन इसमें ऐड कर दिया, क्योंकि इससे बहुत अच्छा साफ़ होता है विंड विंड स्क्रीन। एंड ये एक लीटर है, फिर एक लीटर सादा पानी डालूंगा तो हो जाएगा, क्योंकि दो लीटर में हो जाता है। एंड एक टैंक में एक पैकेट ही विंड स्क्रीन क्लीनर डालने का। अभी इंजन ही बहुत गंदा हो रहा है, लेकिन अभी इसको क्लीनिंग कराऊंगा डायरेक्ट दिवाली पे। दिवाली पे बाहर से ही डिटेलिंग करवा लूँगा। जैसे अभी मैंने किया पूरा क्लीन, ये मैं वापस से दिवाली पे करूँगा। तो मैंने बाकी तीन टायर धो दिए, मैं शूट करना भूल गया। अब ये देखो, ये पूरा अच्छे से क्लीन कर दिया है। अभी ये वाला क्लीन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। अभी वॉश हो गया है, अभी पानी मार के रिंस कर देंगे, then थोड़ी देर सूखने देंगे। तो अभी मैंने टायर वायर सब रिंस कर दिए है, अभी पूरा गीला हो गया है, तो दूसरे पार्किंग में लेके चलते हैं एंड उधर अच्छे से ड्राई करते हैं, then आगे का प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं।
चलो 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 दूसरे पार्किंग, चलो चलो दूसरे पार्किंग, चलो दूसरे पार्किंग में चलो।
हाँ चलो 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 चलो।
पीछे का मिरर तो सेट भूल ही गए तुम।
अभी बाइक का लुब्रिकेशन करते हैं, सब अंजर पंजर सब जाम हो गए, स्पेशली टैंक का ढक्कन पूरा जाम हो गया। ये जहाँ जहाँ रस्ट लगा है सब डब्ल्यू डी फोर्टी मारा ताकि रस्टिंग रुक जाए।
रुकेगा रुकेगा। घूम अंदर, घूम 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 घूम, रस्टिंग निकालो घूम।
इधर इधर
सब स्विचेस काम नहीं करते तो इसमें भी आप डब्ल्यू डी फोर्टी मार सकते हो, कुछ हार्म नहीं होएगा।
खुलते नहीं भाई,
अरे बाप रे, इधर तो रस्ट ही रस्ट है पूरा।
खुल गया खुल गया।
खुला खुल गया भाई, बहुत टाइम के बाद। कम से कम नहीं नहीं बोल के भी चार पाँच महीने बाद पेट्रोल डलवाऊंगा।
रात चावड़ा ने खोला।
तो मेन अभी चेन देखो पूरा रस्टेड है, तो इस पे भी मार रहा हूँ मैं अभी।
तो आप देख सकते हो मैंने पूरा टायर वॉश कर दिया है एंड कैलिपर भी चमक रहा है, थोड़ा सा गंदा है लेकिन उसको साफ़ कर देंगे। और स्टिकर भी क्लीन ही दिख रहा है। अभी ये जो सब ख़राब है इसको सैंड डाउन करूँगा, ये दिख रहा है आपको गंदा हो गया है ये सब, इसको सैंड डाउन करूँगा, then थोड़ा और अच्छा हो जाएगा, then paint करेंगे तो फाइनल हो जाएगा। तो काम चालू करते हैं अपना। तो जितना सैंड डाउन होता था मेरे से और वंदन से, तो हम लोग ने एक टायर कर दिया एक दो मिनट में। अब इसके ऊपर कलर करते हैं और देखते हैं क्या डिफरेंस आता है, अच्छा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। अगर अच्छा नहीं दिखेगा तो टायर पलटी मार देंगे, ये वाला साइड पीछे आ जाएगा एंड अंदर वाला साइड बाहर आएगा, तो ब्रांड न्यू हो जाएगा, बट अपने गाड़ी का पहचान खो जाएगा। बस जो scarlett है वो scarlett नहीं लगेगी फिर। तो हमने स्टिकर का पेंटिंग चालू कर दिया है और यही है जो है। अभी गाड़ी अच्छे लगने के लिए ये तो करना ही है पड़ेगा। आप बोलोगे क्या पागल है, तो इसके लिए मैं बोल रहा हूँ Tyre Sticker रिकमेंड नहीं करता अगर आप डेली चलाते हो गाड़ी। मेरा गाड़ी डेली मिनिमम चालीस किलोमीटर चलता है और साइड पे चलता है पत्थर वाले रास्ते पे, तो ये सब ख़राब हो जाता है। तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा tyre sticker for daily drivers. अगर आप वीकेंड में निकालते हो या हफ्ते में दो तीन बार निकालते हो तो ठीक है, और अच्छे जगह पे चलाते हो तो ठीक है। देखो इधर ये पूरा पत्थर से घिस चुका है, ये सब भी पत्थर से ख़राब हुआ है। अभी एक बार अच्छा कर देता हूँ और एक बार पूरा पेंट कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ फिनिश होने के बाद। It's been more than one hour and मैं स्टिकर को पेंट करते गया एंड एक बज गए रात के and my all the friends are gone and sticker is done. ये ही नहीं बाकी सब भी हो गए, जैसे ये कैसा लग रहा है आप कमेंट करके बताओ। एंड ये ये अभी ये सब जितना फैला हुआ है सब मुझे जमा करना है एंड सब गंदगी गंदे चीज़ सब फेंक देने। एंड मैंने ट्राइपॉड लगाया था फ्लैश के साथ। अभी ये सब चीज़ समेटता हूँ और फिर आपसे मिलता हूँ। आप ही देखो यार कितना सुंदर लग रहा है, देखो कितना सुंदर लग रहा है। ऐसा देख के मन करता है कि रखूँ स्टिकर, फिर कुछ दिन बाद गंदा हो जाता है तो ऐसा लगता है कि फिर मेंटेन करना पड़ेगा, तो सोचता हूँ कि टायर को पलट दूँ, बट सुंदर देखो कितना लग रहा है।
वो देखो। और दरवाजे भी सब क्लीन कर दिए हैं, बहुत धूल मिट्टी हो रहा था। और बाइक को भी अभी कवर कर देते हैं, तो चलते हैं बाइक के पास। डब्ल्यू डी फोर्टी मारा है पूरा और ये गंदा हो रहा है, ठीक है चलेगा, बट रस्ट स्टॉप हो जाएगा इसके वजह से। थोड़े दिन बाद अच्छे से वॉश कर देंगे तो ठीक हो जाएगा। एंड चेन को एक और बार अच्छे से ल्यूब्रिकेंट से ल्यूब कर दूंगा पूरा। तो आपने देख लिया वीडियो, कैसा लगा? मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, Tyre Sticker इतना साफ़ हो गया है। एंड मैं सीरियसली रिकमेंड नहीं करूँगा जो आप डेली गाड़ी चलाते हो उसमें, क्योंकि मैं पछता रहा हूँ अभी। मैं तो अभी आगे से नहीं लगाऊंगा Tyre Sticker कोई गाड़ी में, क्योंकि बहुत ही मेंटेन करना पड़ता है उसको। बाकी मेरे को अच्छा लगता है, मेरे को बस शौक था तो मैंने लगा लिया, अभी बस हो गया, इसके बाद मैं नहीं लगाऊंगा। अभी टायर चेंज होंगे तो स्टिकर निकल जाएंगे अपने आप, then वो स्टॉक रहेगा। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करो यार। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो बहुत जन आके देखते हैं। Please subscribe to the channel and till then keep watching Aayush Joshi. Peace out.